आप सबका स्वागत है टेक्नोलॉजी के एक और नए एपिसोड में। यहाँ पे तो बिल्कुल अजूबा हो गया है क्योंकि लोगों को रिचार्ज के बाद Jio Welcome Offer नहीं मिलता, लेकिन यहाँ तो एडवांस में Jio True 5G network का Jio Welcome Offer दे दिया गया है कस्टमर को। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि यहाँ पे कोई एडवांस रिचार्ज भी नहीं है, जो कि नॉर्मली मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है। आप इस इमेज में देखेंगे कि आपको एडवांस रिचार्ज करना होता है, उसके बाद आपको कहीं जाके Jio Welcome Offer मिलता है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे आप पूरी तरीके से 23 डेज़ की वैलिडिटी दे रखी है, जिसमें कि आपको unlimited 5G data use करने के लिए मिलता है। और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग ये भी आती है कि ऑलरेडी वर्किंग में भी है जियो 5G और साथ में करंट प्लान पे चल रहा है और एडवांस में दे दिया गया है, जो कि जनरली आपको अपने मोबाइल फ़ोन पे शो नहीं होता है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। यहाँ पे अभी बहुत कुछ है टेक्नोलॉजी में। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग ये आती है कि आप एक्चुअली किस वजह से ये एडवांस में Jio Welcome Offer मिला हुआ है विदाउट एनी रिचार्ज, क्योंकि ये एक पोस्टपेड कनेक्शन है और जियो प्रोवाइड करवाता है वहाँ पे आपको एडवांस ऑटो रिन्यू ऑप्शन। जैसे कि आपने अभी करंट प्लान, जैसे कि आप प्रीपेड चला रहे हैं या नॉर्मली आपने कोई रिचार्ज करवा रखा है, उस पर आपको Jio Welcome Offer मिला हुआ है 23 डेज़ का। कुछ टाइम के बाद, मतलब 15 से 20 दिन के बाद आपको जो रिचार्ज है उसकी वैलिडिटी और जियो welcome validity जो है, जो Welcome Offer मिलता है उसकी वैलिडिटी सेम हो जाती है। तो that means ये है कि जैसे ही आपका रिचार्ज खत्म होता है उसी दिन Jio Welcome Offer भी खत्म हो जाता है। लेकिन आपने एडवांस रिचार्ज करवा रखा है तो आपको एक एडवांस में एडिट मिल जाता है प्रीपेड में, और अपकमिंग में जैसे कि यहाँ पे Jio Welcome Offer दिखा रहा है तो वहाँ पे आपको सिर्फ आपका रिचार्ज दिखाता है और जो करंट प्लान में वहाँ पे आपको एडवांस में एडिट दिखा देता है 23 डेज़ की। मतलब जैसे ही आपका रिचार्ज खत्म होगा वैसे ही वो ऑटो आपका जो रिचार्ज है एडवांस में, प्रीपेड की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, तो वो ऑटोमेटिक ही जियो फाइबर में, मतलब Jio True 5G में कन्वर्ट हो जाएगा। और शुरू के जो 23 डेज़ हैं आपकी वैलिडिटी आपने एक साल का करवाया, डजेंट मैटर, और वो 23 डेज़ के बाद मतलब 20 या 25 दिन के बाद ही ये पूरा पैक जो है आपको 23 डेज़ का ही मिलेगा। उसके बाद ऑटो रिन्यू हो जाता है एक नया पैक जो कि आपकी वैलिडिटी पे वर्क करता है। लेकिन यहाँ पे पोस्टपेड में क्या है, क्योंकि आपने अभी जो करंटली प्लान चला रहे हैं तो ये यूज़र्स के माइंडसेट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो अगले महीने ये प्लान चलाएगा या उसे चेंज करेगा। इसलिए सिर्फ Jio Welcome Offer advance में दे दिया कि अगले महीने कोई यूज़र चेंज भी करे तो उसे एडवांस में Jio Welcome Offer मिल गया है, तो वो कोई सा भी रिचार्ज चेंज करता है तो उसे एडवांस में, मतलब without any encrypted service Jio True 5G network की वो कंटिन्यू यूज़ कर सके, इसलिए ये एडवांस में दिया जाता है। तो यहाँ पे यूज़र्स को एडवांस में मिला जरूर है, लेकिन उनका जो बिल जनरेट होता है वो रिचार्ज बेसिस नहीं होता, वो ऑटो जनरेटेड होता है। बस उन्हें प्लान चेंज करना होता है, पेमेंट जो है उन्हें एक टाइम साइकिल दिया जाता है जो कि वो पे कर सकते हैं। तो इसलिए कोई अजूबा नहीं है, ये सिर्फ जियो पोस्टपेड का कमाल है जहाँ पे आपको ये मैजिक देखने के लिए मिलता है। तो बहुत ज़्यादा लोगों के क्वेश्चन होंगे कि ऑटो रिन्यू किस तरीके से हो जाता है, तो वो इसी तरीके से होता है जिससे कि आपको without any encrypted Jio True 5G network postpaid connection पे, प्रीपेड पे आप यूज़ ही कर रहे होंगे तो आपको मालूम होगा किस तरीके से। बाकी मैंने बता ही दिया इस वीडियो में। ये वीडियो आपको अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।